आज हम लोग पढ़ेंगे एक्सरसाइज यानी प्रश्नावली एक दशमलव पाँच का क्वेश्चन नंबर पाँच। इसमें पहला क्वेश्चन दिया हुआ है आपको यहाँ ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट यानी डैश, और दूसरा दिया है A dash intersection B dash, तीसरा दिया है ए इंटरसेक्शन बी डैश। और यहाँ भी आप देख सकते हैं आसानी से A dash union B dash. इसका पहला जो यहाँ है ऑप्शन नंबर वन जो है ये वाला, जो हम ग्राफ समय बचने के लिए बना दिए हैं, ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट यानी इसको डैश भी बोला जाता है। और इसमें देखना है कि ये होगा का। देखिए ए यूनियन बी हम निकालते हैं तो सभी होता है, ग्राफ टोटल होता है, लेकिन इसमें का जो सर्किल है, दोनों सर्किल है, यदि इसमें हम इंटरसेक्शन निकाले तो जो कॉमन होता है वही लिया जाता है, यानी ए और बी की वो अवयव होता है, वैसे अवयव होता है जो दोनों में शामिल होता है तो लिया जाता है, तो उसके लिए बीच वाला भाग होगा, लेकिन यूनियन के लिए पूरा हो जाता है। लेकिन डैश है तो डैश हम क्या करते हैं, इन्वर्सल में से माइनस कर लेते हैं, तो इन्वर्सल में से माइनस करते हैं तो ये बच जाता है। तो इसके लिए जो है ग्राफ कलाई किया हुआ है यही इसका सही उत्तर हुआ और सही उत्तर हुआ। और इसमें आते हैं तो ऑप्शन नंबर दो में देखते हैं, ये ऑप्शन नंबर वन हुआ, ये वन हुआ, और यहाँ ऑप्शन नंबर दो के लिए बना है, ये बना है A dash intersection B dash. इसके लिए भी आप देख सकते हैं कि जो कलई किया हुआ भाग है सर्किल के बाहरी ओर, ये आपका उत्तर होगा। क्यों होगा? क्योंकि A union B complement is equal to A dash intersection B dash, इसको कॉम्प्लीमेंट भी पढ़ा जाता है डैश को, तो ये दोनों एक दूसरे के क्या होता है, बराबर होता है। तो जब बराबर होता है तो ग्राफ भी एक जैसा ही दिखेगा। और यूनिवर्सल ये है, ये भाग जो होता है, जो आप चतुर्भुज की भाग दिख रहे हैं, ये यूनिवर्सल है, पूरा क्षेत्र क्या है, यूनिवर्सल है, यानी सार्वत्रिक समुच्चय का पूरा भाग है। और उसमें ये ए है और ये बी है, ए है और बी है, तो इसमें यूनियन से आप निकालते हैं, जैसे मान लीजिए कि इसी को आपको निकालना है, इसको ही निकालना है, तो इसको कैसे, पहले तो आप निकालेंगे ए यूनियन बी और यूनिवर्सल से माइनस करके और यहाँ डैश निकालना होगा, तो यहाँ कर दीजिएगा ए यूनियन बी तो निकलेगा। जो शेष भाग बचेगा वही आपका ये ए यूनियन बी डैश होगा। सेम वही प्रक्रिया इसमें भी है। तो जो इसके बाहरी छोर पर जो कलई किया हुआ भाग है वही आपका सही उत्तर होगा। फिर आगे आप देखते हैं, आगे देखते चलिए। अब ये ऑप्शन नंबर तीन है, ये ऑप्शन नंबर तीन है। अब यहाँ देखिए ए इंटरसेक्शन बी डैश ही बोल लेते हैं, डैश है। अब ध्यान दीजिए क्या है कि जी ए इंटरसेक्शन बी निकालते हैं तो ए इंटरसेक्शन बी में वही मान हमको प्राप्त होता है जो ए समुच्चय ए में अवयव जो होते हैं, वही समुच्चय बी में भी कोई ना कोई अवयव होता है। तो जो दोनों में कॉमन होता है, वही इंटरसेक्शन में मान प्राप्त होता है। यानी ए इंटरसेक्शन बी का मान वही होगा जो दोनों, ये दोनों समुच्चयों में शामिल होगा। और जब शामिल होगा तो हम तो अब ए इंटरसेक्शन बी डैश निकालेंगे। जब बी डैश निकालेंगे तो आप बताइए इसमें शामिल क्या है? अब ए इंटरसेक्शन बी देखते हैं तो ए वाला ये भाग है और बी वाला ये भाग सर्किल है और यूनिवर्सल ये है, पूरा भाग है यूनिवर्सल का। तो यूनिवर्सल का पूरा भाग है, उसमें ए इंटरसेक्शन बी हमने लिया तो ए इंटरसेक्शन बी लिया तो ये बीच वाला भाग हो जाएगा, दोनों में जो कॉमन होता है वो भाग होगा। लेकिन इन्होंने कहा है ए इंटरसेक्शन बी डैश, तो डैश का मतलब होता है कि यूनिवर्सल में से हमने क्या किया, ए यूनि ए इंटरसेक्शन बी को माइनस कर लिया, तो ये टोटल तो यूनिवर्सल हो गया। ये चतुर्भुज के अंतर जितने आपको देख रहा, देखने को मिल रहा है ये यूनिवर्सल हुआ, सार्वत्रिक समुच्चय हुआ। उसमें से आपने ए इंटरसेक्शन बी माइनस किया, यानी इसको हटा लिया, तो जो शेष भाग बचा वो आपका ये हुआ, और शेष भाग क्या बचा है, ये कलर किया हुआ भाग, रंगा हुआ भाग बचा हुआ है। तो आपका सही उत्तर ये रंगा हुआ भाग होगा। अब ऑप्शन नंबर चार में चलते हैं, तो ऑप्शन नंबर चार में हो जाएगा A dash intersection B dash. ध्यान दीजिएगा कि जब भी हम लोग निकालते हैं ए, ए मान लीजिए कोई भी मान ए दिया हुआ है, ए का समुच्चय दिया हुआ है और ए डैश हम निकालते हैं तो क्या लिखते हैं, यूनिवर्सल माइनस ए कर देते हैं। यानी यूनिवर्सल में से क्या करते हैं, ए के समुच्चय को कैंसिल कर लेते हैं, शेष जो भाग बचता है उसको रख देते हैं। तो ये क्या होता है, ए डैश। और वो मान जो बचता है वो किसमें से मान बचा होता है, यूनिवर्सल में से मान होता है। वही प्रक्रिया आपको बी डैश भी निकालते हैं तो यूनिवर्सल माइनस बी कर देते हैं, तो दोनों का मान ये निकल जाता है। और ये मान जो निकलता है तो ये दोनों में शेष भाग जो, अब इसमें कोई संख्या हो, इसमें अलग संख्या हो, दोनों में अलग अलग संख्या हो सकते हैं। तो ये दोनों में जो मान निकल गए दोनों का, बी डैश का और ए डैश का, अब इनका इंटरसेक्शन करेंगे तो इन दोनों में जो कॉमन होगा वही होगा। तो कॉमन वाला भाग इसमें क्या दिख रहा है, यही दिख रहा है। जो कॉमन होगा, जैसे ए और बी हमने निकाला, ए भाग ये है, बी भाग ये है और यूनिवर्सल ये है, तो ए इंटरसेक्शन बी निकाला तो आप सही तरीका से देख सकते हैं, ये हो सकता है आंसर इसके लिए, इसके लिए हो सकता है। लेकिन आपने तो ए डैश निकाला, तो ए डैश निकाल लिया और फिर बी डैश निकाल लिया, तो जो इन दोनों के बीच में कॉमन होगा वही होगा। तो हमने निकाला इतना इसका, चूंकि ये होता क्या है कि ये दोनों, ये वाला और ये वाला एक दूसरे के क्या होते हैं, बराबर होते हैं। जब बराबर होते हैं तो इसका जो वैल्यू होगा वही इसका भी होगा, तो इसमें भी रंगा हुआ भाग आंसर आपका होगा, सही उत्तर यही होगा। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर छह में। क्वेश्चन नंबर छह को ध्यान से देखिए, कहता है मान लीजिए कि किसी समतल में स्थित सभी त्रिभुजों का समुच्चय सार्वत्रिक समुच्चय, देखिए यहाँ यू जैसा सिंबल दिया है, इसको यूनिवर्सल कहा जाता है, जो इसका यूनिवर्सल सेट यानी सार्वत्रिक समुच्चय। यदि ए उन सभी त्रिभुजों का समुच्चय है जिनमें कम से कम एक कोण कितना डिग्री का हो, साठ से भिन्न हो, माने साठ से अलग हो, यानी साठ से कम हो सकता है, तो ए डैश क्या होगा, ए डैश क्या होगा, तो ए डैश क्या होगा, समबाहु त्रिभुज का सभी समबाहु त्रिभुज का समुच्चय होगा। ए डैश क्या होगा, ऐसे ही दिख रहा है, समबाहु त्रिभुज का समुच्चय होगा। तो यहाँ हम लिख सकते हैं, यहाँ लिख सकते हैं, देखिए क्या लिखते हैं कि आप यूनिवर्सल डालिए, जिसको कहा जाता है सार्वत्रिक समुच्चय, यही ना है, सार्वत्रिक समुच्चय लिख करके लिखिए एक्स सच that x समतल में एक त्रिभुज है, लिख सकते हैं, लिख दिए समतल, समतल में एक त्रिभुज है, त्रिभुज, त्रिभुज है, समतल में एक त्रिभुज है, समुच्चय, इसको बंद कर दीजिए और ए का मान भी ज्ञात कर लीजिए। जब समतल में त्रिभुज है तो ए का भी मान ज्ञात करिएगा, तो ऐसे ही लिखिएगा एक्स सच that x एक त्रिभुज, एक त्रिभुज, त्रिभुज जिसका कम से कम से कम, जिसका कम से कम एक कोण कर दिए, एक कोण, एक कोण साठ डिग्री का न हो, ये कोण भिन्न कहता है, साठ से भिन्न हो तो एक कोण साठ डिग्री से कम हो का न हो, ये लिख सकते हैं। तो ए डैश कितना हो जाएगा, ए डैश में आप लिख सकते हैं, ए डैश में लिख सकते हैं सभी समबाहु त्रिभुज का समुच्चय हो सकता है, ये यहाँ लिख सकते हैं सभी समबाहु, समबाहु त्रिभुज का समुच्चय, चय, समुच्चय, ये हो गया आपका, ये सही उत्तर हो गया। यानी कहता है कि यहाँ कहता है जिसमें कम से कम ये कोण साठ डिग्री से भिन्न हो, भिन्न हो सकता है, तो भिन्न होगा तो मान लीजिए इसको एक्स डैट एक्स एक त्रिभुज जिसका कम से कम एक, कम से कम एक कोण कितना हो, साठ डिग्री से कम हो, तब ये ए डैश उससे क्या हो जाएगा कि सभी समबाहु त्रिभुज का एक समुच्चय हो जाएगा, सभी समबाहु त्रिभुज का एक समुच्चय हो जाएगा। चलिए आगे सात नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। सात नंबर क्वेश्चन में सबसे पहला देखिए क्या कहा है, ये कहा है, यहाँ समझने वाला चीज है, ऐसे तो हम लिख सकते हैं डायरेक्ट, लेकिन आप समझ लीजिए। मान लीजिए कि यू में, यू में यानी यूनिवर्सल में ये मान कोई दे दिया है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ है मान है, मान इसको भरना है आपको, तो ए में भी दे दिया है, इस सब में ए है कि नहीं है, तो ए में दे दिया, मान लीजिए एक दो तीन चार ही दे दिया लगातार, देखिए दे दिया, और कहता है यहाँ ए डैश, ए डैश निकालना है, तो ए डैश का यूनियन निकालोगे तो ए डैश करोगे तो ध्यान दीजिएगा ए डैश बराबर होता है यूनिवर्सल माइनस ए, तो यूनिवर्सल माइनस ए, अब देखिए ए में जितने मान है यहाँ वो क्या करिएगा, इसमें से कैंसिल करिएगा तो शेष क्या बचेगा, यही वाला ना शेष बचेगा, तो शेष बचेगा तो उसको आप लिख सकते हैं यहाँ पाँच छः सात आठ और नौ, ये लिख सकते हैं ना।
ध्यान से देखिएगा, ये लिख सकते हैं आप, आसानी से लिख सकते हैं। अब देखिए ए डैश है, हमने इस यहाँ क्वेश्चन कहा, क्या कहा है, ए यूनियन ए डैश ज्ञात कीजिए। तो ए यूनियन ए डैश ज्ञात कीजिएगा तो यूनियन क्या करता है, सम्मिलित, सम्मिलित होता है, सम्मिलित सब मिल जाते हैं। तो यहाँ ए का मान कितना है, एक से लेकर चार तक, और ए डैश का मान है पाँच से लेकर नौ तक। तो सम्मिलित होगा तो फिर इतना ही ना बनेगा, जो यूनिवर्सल का मान है उतना ही बनेगा। जब उतना बनेगा तो इसका मान क्या हो जाएगा, यूनिवर्सल ही होगा। अब देखिए ये जो होता है फाई डैश, यानी रिक्त डैश इसको बोला जाता है, रिक्त, रिक्त डैश होता है। तो रिक्त डैश जो होता है, या हम रिक्त डैश बराबर लिख सकते हैं यूनियन। और यूनियन का ये कहता है कि यूनियन क्या कहता है कि यूनियन इंटरसेक्शन ए। आप बताइए यहाँ क्या हो जाएगा, यूनियन इंटरसेक्शन ए कह दिया तो क्या हो जाएगा बताइए। इसमें से कौन ऐसे मान जो है मिल रहे हैं इंटरसेक्शन में, तो आपको बता चुके हैं जो मिलता है कॉमन होता है वही होता है। तो यहाँ से जितने ए का ही मान होंगे वही ना होगा, ए में जितने मान होंगे वही मिल रहा है। एक से चार तक ए में मान है, एक से चार तक इसमें भी है, होता ही है। तो इतना मिल रहा है तो आप यहाँ ए डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इसका आंसर ए ही होगा क्योंकि ए के मान के समान ही आता है। चलिए इसमें चलिए, ये कहता है, यहाँ ध्यान दीजिएगा, कहता है तीन नंबर में कि ए इंटरसेक्शन और ए डैश, देखिए इसको विशेष ध्यान दीजिएगा, ए डैश। तो इसमें तो हम तो आपको बता चुके हैं कि इंटरसेक्शन में जो होता है सर्वश्रेष्ठ में जो दोनों में कॉमन होता है वही उसका आंसर होता है। तो ए का मान तो आप देख सकते हैं यहाँ कितना है, एक से लेकर चार तक है, और ए डैश का मान भी देख सकते हैं पाँच से लेकर नौ तक है। तो क्या इन दोनों में कोई मिल रहा है, कोई ऐसी संख्या इसमें है जो इसमें है नहीं है, या इसमें की कोई ऐसी संख्या है जो इसमें है, यानी ए डैश समुच्चय की ऐसी कोई संख्या है जो ए में है, और ए, ए समुच्चय में जो अवयव है वो कोई है क्या ए डैश में? नहीं है। जब नहीं है तो आप क्या यहाँ लिखिएगा, या क्या लिखिएगा, खाली है। क्या लिखिएगा, खाली है, यानी रिक्त है। क्या लिखिएगा, रिक्त है। आप चलिए इस पर, इस पर चलिएगा तो याद रहे यहाँ आपका कि यहाँ डैश दिया हुआ है। बताइए यूनिवर्सल का मान इतना है, यहाँ डैश दिया, तो इन डैश आप यूनिवर्सल का डैश निकालिएगा यानी कंपार्टमेंट निकालिएगा तो, तो क्या हो जाएगा बताइए। तो इन डैश निकालिएगा तो वो तो खाली हो जाएगा, रिक्त हो जाएगा, यानी इतना का होता है खाली रिक्त, तो रिक्त का आप इंटरसेक्शन ए करिएगा तो क्या हो जाएगा, रिक्त ना होगा, तो यहाँ रिक्त हो जाएगा, यानी आपका सही उत्तर हो जाएगा आपका रिक्त। ओके, ये आपका कंप्लीट हो गया। आप इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.